नमस्कार दोस्तों, इस वीडियो में हम डिस्कस करेंगे की क्यल बिलेंड HD टैबलेट का उप्योग किन कंडिशन्स में किया जाता है, क्यल बिलेंड HD tablet को कैसे लेना चाहिए और Cal blend HD tablet की वज़े से क्या side effects हो सकते हैं और यह भी discuss करेंगे की Cal blend HD tablet को लेते समय क्या-क्या सावधानिया रखनी चाहिए और किन व्यक्तियों के लिए Cal blend HD tablet को लेना जरूरी होता है और किन व्यक्तियों में Cal calcium की कमी होने का जोखिम अधिक होता है हमारे शरीर में दांटों और हड्डियों को मसबूत बनाए रखने के लिए Calcium बेहद ही जरूरी होता है हमारे शरीर का 99% Calcium हमारे शरीर की हड्डियों और दांटों में store होता है और बचा हुआ 1% हमारे बलड में होता है। जब हमारे बलड में कैल्शियम की कमी हो जाती है। तब हमारा शरीर हड्डियों और दांतों से कैल्शियम लेने लग जाता है। जिसकी वज़े से धीरे धीरे हड्डियां और दांत कमजोर होने लग जाते हैं। हड्डिया कमजोर होने की वज़ा से हड्डियों में हलकी सी चोट या गिरने की वज़ा से भी फ्रैक्चर हो सकता है। कैल्शियम की कमी की वज़ा से दांतों की जड़े कमजोर हो जाती है और दांत भंगुर होकर तूटने लगते हैं। और छोटे बच्चों में कैल्शियम की कमी होने पर उनके दांतों को निकलने में देरी हो सकती है, या लंबा समय लग सकता है, बच्चों में कैल्शियम की कमी लंबे समय तक रहने पर उनकी हाइट भी कम रह सकती है, कैल्शियम की कमी की वज़ा से बच्चों में Ricketts हो सकता है और Adults में Osteomalacia और Osteoporosis होने का रिस्क अधिक हो जाता है Osteoporosis एक हड्डियों का रोग है जिसमें हड्डियां बहुत ही कमजोर व अंदर से खोखली हो जाती है जिसकी वज़ा से हड्डियों में हलकी सी चोट या गिरने की वज़ा से भी फ्राक्चर हो सकता है शरीर में कैल्शियम की कमी होने पर शरीर की हड्डियों और जोडों में दर्थ रहने की समस्या भी हो सकती है कैल्शियम के साथ विटामिन D भी लेना जरूरी होता है शरीर में विटामिन D की कमी होने पर भी कैल्शियम की कमी हो सकती है, क्योंकि विटामिन D शरीर में कैल्शियम के अवशोशन में मदद करता है, और शरीर में विटामिन D की कमी होने पर शरीर भोजन से कैल्शियम का अवशोशन अच्छी तरह से नहीं कर पाता है, जिसकी वज क्योंकि विटामिन D के बिना आपके शरीर में कैल्शियम का अवशोशण नहीं होगा और आपके द्वारा लिए जाने वाले कैल्शियम के सप्लिमेंट्स पेशाप के जरीए शरीर से बाहर निकल जाएंगे। इसलिए कैल्शियम और विटामिन D को एक साथ लेना जरूरी होता है। कैल्ब्लेंड HD टैबलेट में कैल्शियम के साथ साथ विटामिन D भी होता है। इसलिए आपको विटामिन D के सप्लिमेंट्स अलग से लेने की जरूरत नहीं होती है। दोस्तों अगर आपको वीडियो पसंद आ रहा है, तो कृप्या वीडियो को लाइक करना वा चैनल को सब्सक्राइब करना न भूले। अब हम डिसकस करेंगे की कैल ब्लेंड HD टैबलेट का उप्योग किन कंडिशन्स में किया जाता है। कैल ब्लेंड HD टैबलेट का उप्योग शरीर में कैल्शियम की कमी होने पर, हड्डियों में फ्राक्चर होने पर, रूमेटोड अर्थराइटिस और ऑस्कियो आर्थराइटिस होने पर, शरीर के जोडों, हड्डियों वं मास्पेशियों में दर्ध होने पर, निूरोपैथिक दातों, जोडों और हड्डियों को स्वस्थ बनाये रखने के लिए शरीर में नुट्रिशन की कमी होने पर और जो व्यक्ति मिर्गी या दौरों की दवाईया ले रहे हैं, जैसे फेनोबार्बिटल फेनितोईन उन व्यक्तियों को भी डॉक्तर कैल ब्लेंड HD टैबलेट को लेने की सला दे सकता है, अब हम डिसकस करेंगी कि किन व्यक्तियों में कैल्शियम की कमी होने का जोखिम अधिक होता है, और किन व्यक्तियों को कैल ब्लेंड HD टैबलेट को लेने की जरूरत पड़ सकती है, जो व्यक्ति शुद्ध शाकाहारी डाइट लेते हैं, और दूद दही जैसे डेरी प्रोडक्स का सेवन बहुत कम मात्रा में करते हैं, ऐसे व्यक्तियों में कैल्शियम की कमी होने का जोखिम अधिक होता है, इसलिए ऐसे व्यक्तियों को कैल ब्लेंड HD टैबलेट को लेने की जरूरत पड़ सकती है, महिलाओं में मेनोपॉस के बाद एस्ट कैल्शियम की कमी को पूरा करने के लिए और ऑस्टियो पोरोसिस से बचने के लिए डॉक्तर मेनोपॉस के बाद महिलाओं को भी कैलब्लेंड HD टैबलेट को लेने की सला दे सकते हैं, अगर आप ज्यादा मात्रा में प्रोटीन या नमक का सेवन करते हैं, तो आपके शरीर म कैल्शियम की कमी हो सकती हैं, क्योंकि प्रोटीन और नमक का सेवन अधिक मात्रा में करने से शरीर से कैल्शियम ज्यादा मात्रा में बाहर निकलता है अगर आपने स्टेरोइड दवाईयां जैसे प्रेडमिसोलोन, मिथाईल प्रेडमिसोलोन, डिफलाजा कोरट और बीता मेथासोन आधी दवाओं का सेवन लंबे समय तक किया है, या कर रहे हैं, तो आपका डॉक्तर कैल ब्लेंड HD टैबलेट को लेने की सला दे सकता है, क्यों इसके अलावा किड्नी फेलियर होने पर भी शरीर में कैल्शियम की कमी बहुत जल्दी होती है, जिन व्यक्तियों को लाक्टोज इंटॉलरंस की समस्या है, उन व्यक्तियों में भी कैल्शियम की कमी हो सकती है, लाक्टोज इंटॉलरंस की समस्या होने पर व्यक्ति दूद क को अच्छी तरह से पचा नहीं पाता है जिसकी वज़से भी शरीर में कैल्शियम की कमी हो सकती है अगर किसी व्यक्ति को दूद को पीने के बाद पेट में दर्द पेट में गैस पेट में भारीपन दस्त या स्टूल के अंदर फैट आती है तो ये लक्षन लैक्टोज इंट recommended होता है कैल्ब्लेंड एच्डी टैब्लेट को आप हलके गर्म दूद या हलके गर्म पानी के साथ ले सकते हैं आम तौर पर 18 साल से अधिक उम्र के ज्यादा तर व्यक्तियों को डॉक्तर कैल्ब्लेंड एच्डी टैब्लेट को दिन में एक ही बार लेने की सलाह देते हैं क कैलबलेंड HD टैबलेट की डोज उम्र, शरीर के वजन और बीमारी की गंभीरता के आधार पर कुछ व्यक्तियों में इससे अलग भी हो सकती है। इसलिए आपको कैलबलेंड HD टैबलेट को आपके डॉक्तर वारा बताई गई डोज में ही लेना चाहिए। कैलबलेंड HD टैबलेट को कितने समय तक लेना चाहिए। यहां उम्र और बीमारी की गंभीरता के आधार पर सभी व्यक्तियों में अलग अलग हो सकता है। इसलिए कैलबलेंड HD टैबलेट को डॉक्तर की सलाह के बिना ज्यादा लंबे समय तक नहीं लेना चाहिए। कैलशियम का सबसे अच्छा स्रोथ दूद को माना जाता है। और दूद से बने उत्पात जैसे की पनीर और दही में भी कैलशियम अधिक मात्रा में पाया जाता है। इसलिए अगर आप अपने शरीर की कैलशियम की कमी को प्राकृतिक खाद्यय पदार्थों से पूरा करना चाहते हैं, तो आपको इनका सेवन परियाप मात्रा में करना चाहिए। एक लीटर दूद में लगभग 1300 mg कैलशियम होता है। अगर कोई व्यक्ति या बच्चा प्रति दिन एक लीटर दूद को दो भागों में बांट कर सुबह शाम पी लेता है, तो उसमें कैलशियम की कमी नहीं होती है। इसके अलावा मूंग दाल, बादाम, नारियल, सोया बीन, आम, संतरा और आवला भी कैलशियम से भरपूर होते हैं। इसलिए इनका सेवन आपको भरपूर मात्रा में करना चाहिए। साइड इफेक्स की बात करें तो वैसे तो कैलब्लेंड HD टैबलेट एक बहुत ही सुरक्षित दवा है। और ज्यादातर व्यक्तियों में कैलब्लेंड HD टैबलेट की वज़ह से कोई साइड इफेक्स नहीं होते हैं। लेकिन अगर आप Caliblend HD Tablet को Recommendate Dose से ज्यादा Dose में लेते हैं, तो इसकी वज़़ से Blood में Calcium का Level ज्यादा हो सकता है, जिसको Hypercalcemia भी कहते हैं, शरीर में Calcium का स्तर ज्यादा होना भी नुकसान दायक होता है, कुछ Research में यहाँ पाया गया है कि Blood में Calcium का Level ज्यादा होने से दिल से संबंदित रोग होने का रिस्क अधिक हो जाता है, किड्मी में पत्री होने का रिस्क भी अधिक हो जाता है, इसलिए डॉक्तर की सला के बिना Caliblend HD टैबलेट को ज्यादा डोज में या ज्यादा लंबे समय तक लेने से बचना चाहिए, अब हम डिसकस करेंगे कि Caliblend HD टैबलेट को लेते समय क्या-क्या सावधानिया रखनी चाहिए, थाइरोड की टैबलेट और Caliblend HD टैबलेट को एक साथ लेने से थाइरोड की टैबलेट का अवशोशन कम हो सकता है, जिसकी वज़ा से थाइरोड की टैबलेट की प्रभावशीलता कम हो सकती है, अगर आप thyroid की tablet को लेते हैं, तो आपको thyroid की tablet और Calblend HD tablet में 8 से लेकर 10 घंते का gap रखना चाहिए. Kidney की कोई समस्या होने पर और Kidney में पत्री होने पर Calblend HD tablet को डॉक्तर की सला के बिना नहीं लेना चाहिए. आपको Calblend HD tablet को लेते समय आईरन के supplement लेने से बचना चाहिए. क्योंकि Calcium के साथ आईरन के supplement लेने से Calcium शरीर में आईरन के अवशोशन को रोक सकता है. वीडियो को देखने के लिए आपका धन्यवाद अगर आपको वीडियो पसंद आया तो प्लीज वीडियो को लाइक कर देना, चैनल को सब्सक्राइब कर लेना, और अगर आपका Calblend HD tablet से संबंधित कोई प्रश्न है, तो आप कमेंट करके पुच सकते हैं.